Hello friends, welcome to my YouTube channel DNKB Popular. तो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग figure of speech में personification के बारे में जानेंगे। इससे पहले मैंने जो है दो video figure of speech को लेकर के बना चुका हूँ, simile और metaphor, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो उसे आप वॉच कर सकते हैं। तो personification क्या होता है, इसको हिंदी में जो है मानवीकरण कहा जाता है। पर्सन, पर्सन मीन्स क्या होता है, व्यक्ति, मानव। तो इसमें हम लोग डिफिनेशन के माध्यम से पहले समझ लेते हैं। In personification inanimate objects and abstract notions are spoken of as having life और इंटेलिजेंस। इन personification, personification में निर्जीव वस्तुओं, इनएनिमेट मीन्स होता है निर्जीव वस्तु, निर्जीव वस्तुओं और अमूर्त, एब्स्ट्रैक्ट मीन्स होता है अमूर्त, नोशन, अमूर्त धारणाओं को जीवन या बुद्धि के रूप में कहा जाता है। इसका कहने का मतलब ये है कि निर्जीव वस्तुओं को या फिर अमूर्त धारणाओं को जो है जब हम लोग उसको सजीव के रूप में दर्शाते हैं, सजीव के रूप में उसको दिखाते हैं या फिर एक व्यक्ति के रूप में दिखाते हैं, एक मानव के रूप में उसको दिखाते हैं, तो उसको हम लोग personification कहते हैं, उसको हम लोग मानवीकरण कहते हैं। जैसे इसको हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू से जो है जानने का प्रयास करते हैं। जब आप एग्जाम्पल को देखेंगे तो इससे आपको और भी ज़्यादा जो है समझ आ जाएगी। तो चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। तो सबसे पहला एग्जाम्पल है opportunity knocks at the door but once. अवसर दरवाजे पर दस्तक देता है लेकिन एक बार। तो कहने का मतलब ये है कि अवसर जो है वो उसका तो पैर हाथ नहीं होता है कि वो चल करके आ जाए, तो अवसर को जो है एक पर्सन के रूप में यहाँ पर दिखाया गया है, एक व्यक्ति के रूप में इसे दिखाया गया है। जब हम लोग निर्जीव वस्तुओं को या फिर जो है एब्स्ट्रैक्ट नोशन को, अमूर्त धारणाओं को एक सजीव के रूप में या फिर एक जो है व्यक्ति के रूप में दिखाते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, personification कहते हैं, जिसमें कि यहाँ पर personification के रूप में यूज हुआ है। अब हम लोग दूसरा एग्जाम्पल को भी देखते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है death lays his icy hand on kings. मृत्यु राजाओं पर अपना बर्फीला हाथ रखती है। इसका कहने का मतलब यह है कि मृत्यु, तो मृत्यु एक क्या हो गया, एब्स्ट्रैक्ट नोशन हो गया, अमूर्त धारणा हो गया। तो इसका तो पैर हाथ नहीं होता, मृत्यु का कोई पैर हाथ नहीं होता है, लेकिन इसको जो है ऐसा बना दिया गया है कि लगता है कि वो हाथ रख रहा है। मतलब हाथ जो है कौन रखता है, मनुष्य रखता है, पर्सन रखता है, लेकिन यहाँ पर जो है मृत्यु राजाओं पर अपना बर्फीला हाथ रखती है। तो यहाँ पर मृत्यु को जो है एक पर्सोनिफाइड किया गया है, उसको जो है एक व्यक्ति के रूप में दिखाया गया है। उसी तरीके से हम लोग और भी एग्जाम्पल को देखते हैं। फ्रेंड, मैं यहाँ पर आप लोग को ये बता दूँ कि एग्जाम्पल के थ्रू से आप इसको समझने का प्रयास करेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगी।
The waves were dancing in joy, लहरें खुशी से नाच रही थी। तो यहाँ पर लहरों को जो है नाचने के रूप में यहाँ पर प्रेजेंट किया गया है। तो सिंपली हम लोग ये चीज़ देखते हैं कि जो नाचता है वो कौन नाचता है, वो मनुष्य नाचता है, व्यक्ति नाचता है। तो यहाँ पर जो है लहरों को जो है नाचने के रूप में जो है प्रेजेंट किया गया है, जो कि एक अमूर्त धारणा है। तो इस तरीके से अमूर्त धारणा को जो है एक व्यक्ति के रूप में दिखाया गया है, डांस करते हुए दिखाया गया है। तो ये क्या हो गया, personification का उदाहरण हो गया। उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल है the moon was playing hide and seek in the clouds, चंद्रमा बादलों में लुका छुपी खेल रहा था। तो यहाँ पर चंद्रमा को जो है ये एक निर्जीव वस्तु है जिसको कि एक पर्सन के रूप में दिखाया गया है। साधारणतः लुका छिपी का जो खेल खेलता है वो कौन खेलता है, पर्सन खेलता है, व्यक्ति खेलता है, मनुष्य खेलता है। तो इसको जो है चंद्रमा को जो है जो कि एक निर्जीव वस्तु है उसको जो है इंडिकेट करते हुए बताया गया है। तो इस तरीके से ये क्या हो गया, personification हो गया। नेक्स्ट एग्जाम्पल है time waits for no one, समय किसी की प्रतीक्षा नहीं करता। समय जो है ये किसी की भी जो है प्रतीक्षा वेट नहीं करता है। तो समय को जो है जैसे साधारणतः वेट जो करता है, प्रतीक्षा जो करता है, तो वह जो है मनुष्य के द्वारा किया जाता है, व्यक्ति के द्वारा किया जाता है, मानव के द्वारा किया जाता है। लेकिन यहाँ पर समय को जो है एक प्रतीक्षा के रूप में दिखाया गया है, अमूर्त धारणा को जो है ये प्रतीक्षा के रूप में दिखाया गया है। तो इस तरीके से जो है टाइम को जो है मानव के रूप में दिखाया गया है। तो इस तरीके से जो है ये क्या हो गया, personification का उदाहरण हो गया। तो फ्रेंड्स ये था आज का personification को लेकर के वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना ना भूलें।